हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? उम्मीद है काफ़ी अच्छे होंगे। आज का जो हमारा वीडियो है वो बहुत ही यूनिक टाइप पे वो है डिपेंड है, क्योंकि इस वीडियो से हम सीखेंगे कि हमारे document को कोई पढ़ तो नहीं रहा है, या फिर पढ़ रहा है तो उसमें कोई चेंज तो नहीं कर रहा है, और चेंज भी कर रहा है तो क्या-क्या चेंज किया है। तो ये हम सारी सारी चीज़ें आज देखेंगे। उसके लिए एक document होना चाहिए, तो मैंने एक document बना दिया है और इस document को सेव करते हैं, कंट्रोल एस करते हैं और इसको सेव करते हैं कहाँ पे, तो कहीं पे जो हमको सूटेबल जगह लगता है जहाँ पे हम इजी वे में खोल सकते हैं, document में ही सेव कर देते हैं और यहाँ पे नाम रख देते हैं baba IT, save कर देते हैं। अब जब भी आप कोई Word का document बनाते हैं तो यहाँ पे रेफरेंस में व्यू में आते हैं और व्यू में एक ऑप्शन आता है, होम में रहते हैं आप, उसके बाद व्यू में आते हैं, व्यू में एक ऑप्शन आता है Tracking का। तो आपको कुछ नहीं करना है, सिर्फ यहाँ से Tracking इनेबल कर देना है, इस पर क्लिक करके छोड़ देना है, ठीक है। और आपका document सेव करके इसको बंद कर देना है सिंपली। अब कोई बंदा आता है और आपका document अगर खोलता है, देखिए इन्वर्ट करते हैं और यहाँ से कोई बंदा आके आपका document खोल के और इस document में कुछ भी चेंज कर देता है, और जैसे ही वो चेंज करना शुरू करता है, देखिए वो एक हाईलाइट होने लगता है, एक रेड कलर से होने लगता है। आप ये समझ रहे हैं कि ये document मतलब कि जो मैंने स्पेलिंग लिखा है वो गलत नहीं है, लेकिन तब भी वो क्या कर रहा है, वो आपको बता रहा है कि ये ये आपने चेंज किया हुआ है। तो क्यों बता रहा है? क्योंकि आपका जो Tracking है वो ट्रैक हो रहा है कि ये ये Tracking हुआ है, ठीक है। इस Tracking को क्या कर सकते हैं, हम यहाँ से लॉक भी कर सकते हैं कि कोई Tracking कर ना पाए, ठीक है। अब इस Tracking हो जाने के बाद हम चाहते हैं कि ये, अब इस Tracking को करने के बाद वो क्या करता है, ये document को बंद कर देता है, सेव कर देता है, ठीक है। अब फिर से आते हैं, विनवर्ड खोलते हैं और यहाँ पे सामने दिख रहा है आपका document का नाम, उसको खोलते हैं। तो यहाँ पे देखिए वो रेड कलर का दिखा रहा है। आप रिव्यू में जाते हैं और यहाँ पे करते हैं कि ऑल मार्कअप क्या क्या चेंज हुआ है वो दिखाओ, या फिर ओरिजिनल क्या है वो दिखाओ। तो जैसे आप ओरिजिनल पे करते हैं तो जो भी इससे पहले चेंज किया हुआ है देखिए वो हट गया।
इसमें हमने कुछ नहीं किया है, ये कंप्यूटर जो है वो आपका डॉक्यूमेंट को सही सलामत सेव करके रखता है। कोई भी चेंजिंग हुआ आप हटा सकते हैं। सिंपल मार्कअप, जो भी इसने सिंपल सिंपल मार्कअप किया हुआ है वहाँ पे देखिए वहाँ पे आ गया है। यहाँ पे एक लेफ्ट हैंड साइड में एक मार्किंग भी आ रहा है रेड कलर का कि इस इस लाइन में हुआ है। आप यहाँ से फिर कर सकते हैं ऑल, नो मार्कअप करिएगा वो सारा हट जाएगा कि कोई मार्कअप नहीं, कोई चेंजिंग नहीं। ओरिजिनल करिएगा वो ओरिजिनल जैसा था वैसा हो जाएगा। तो सिंपल आप ऑल मार्कअप करके इसको चेक कर सकते हैं कि ये क्या-क्या हुआ है। इस मार्कअप के बाद यहाँ पे आता है शो मार्कअप। अब शो मार्कअप एक ऑप्शन है, इसमें कहता है कि क्या-क्या आपको देखना है, क्या-क्या आपको मार्किंग करना है। तो हम कहते हैं कि जो भी कमेंट्स करे वो भी कर दो, जो भी इंसर्ट करे या कुछ भी डिलीट करे उसको भी कर दो, कुछ भी फॉर्मेटिंग चेंज करे, formatting change in the sense कि बोल्ड वगैरह भी करता है तो वो भी ले लेगा, बोल्ड करता है और बोल्ड कर देता है ताकि उसको भी बताने लगा। चेंज करता है वो भी बता दो, और उसके बाद सारा इन्फॉर्मेशन रखो, वो रखता है। किसके लिए बनेगा वो भी आपको बता देगा, ठीक है, और क्या-क्या दिखाएगा वो भी आपको बता देगा। अब अगर आपने ये डॉक्यूमेंट चेंज बना लिया, अपना डॉक्यूमेंट कोई बनाया है और चेक करने के लिए किसी को दिया है, तो वो भी बंदा इस चीज़ का यूज़ बहुत अच्छी तरीक़ा से कर सकता है। जैसे कि उसने चेंज कर दिया कि भाई इस जगह पे ये ये होना चाहिए, ये ये नहीं होना चाहिए। जैसे ये वांट नहीं होना चाहिए, वांट को क्या कर देता है, इसको स्ट्राइक थ्रू कर देता है और कलर रेड कर देता है कि वो नहीं होना चाहिए, क्या होना चाहिए, येलो होना चाहिए। तो आप क्या कर सकते हैं कि आप यहाँ पे आएंगे और इस चीज़ को यहाँ से अगले ऑप्शन में आता है चेंजेस, किस टाइप का चेंजेस, तो आप यहाँ से भी राइट क्लिक करके उसको इग्नोर वंस कर सकते हैं या फिर जो भी है कर सकते हैं। लेकिन आप यहाँ से आके क्या कर सकते हैं कि एक्सेप्ट कर सकते हैं। एक्सेप्ट हो गया और ये वाला पूछ रहे इसको करना है क्या, और इसको क्या करते हैं, इसको डिलीट कर देते हैं, सॉरी इसको कर देते हैं डिलीट। तो ये डिलीट नहीं ले रहा है क्योंकि हमने यहाँ पे क्या सेट कर दिया है कि मार्कअप करो और दिखाओ, इसलिए तो आप उसको ओरिजिनली करके उसको चेंज कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे आता है रिजेक्ट, नहीं भाई ये जो आपने लिखा है इसको हमको क्या करना है, रिजेक्ट करना है, तो वो रिजेक्ट, वो हट गया। तो इस टाइप से आप रिजेक्ट और एक्सेप्ट कर सकते हैं अगर आपके डॉक्यूमेंट में कोई चेंजिंग हो जाता है तो। अगर वो सारा चेंजिंग आप नहीं चाहते हैं तो कुछ नहीं करना, आपने यहाँ पे करना है ओरिजिनल, और ये ओरिजिनल हो जाएगा और ओरिजिनल जो भी होगा आप उसको सेव कर सकते हैं। तो आज का वीडियो यहीं पे ख़त्म करते हैं। Thank you very much.